हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका केमकोर्स के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं chromatography का एक और सबसे इंपॉर्टेंट टाइप जिसका नाम है High Performance Liquid Chromatography, या इसे हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में HPLC, या इसका एक और नाम होता है जिसे हम बोलते हैं High Pressure Liquid Chromatography। High Pressure Liquid Chromatography क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें जो कंपाउंड का सेपरेशन या एनालिसिस होगा इस कॉलम के अंदर वो हाई प्रेशर पर होता है। अब वो हाई प्रेशर कहाँ से आता है, किस तरह से सेपरेशन होता है, उसकी बात इस वीडियो लेक्चर में हम करेंगे। तो इसका तीन नाम से हम इसे जानते हैं। इसे हम बोलते हैं High Performance Liquid Chromatography या High Pressure Liquid Chromatography, या इसको शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं HPLC। जनरली हम इसे HPLC ही बोलते हैं। तो ये जो HPLC है chromatography का ये जो टाइप है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टाइप इसलिए है क्योंकि इसका जो यूज होता है या ये जो इंस्ट्रूमेंट होता है या ये, ये जो टेक्निक होती है सेपरेशन और आइडेंटिफिकेशन की कंपाउंड के, ये लगभग हर इंडस्ट्री, हर लेबोरेटरी जहां एडवांस वर्क होता है वहां पर यूज इसका हर इंडस्ट्री, हर लेबोरेटरी में किया जाता है, चाहे वो केमिस्ट, केमिकल इंडस्ट्री हो, chemistry से रिलेटेड हो, biochemistry से रिलेटेड हो, बायोटेक से रिलेटेड हो या pharma इंडस्ट्री हो, सब जगह ये HPLC का इंस्ट्रूमेंट्स रहता ही रहता है, हर लेबोरेटरी में रहता ही रहता है। तो ये इंस्ट्रूमेंट्स किस तरह से वर्क करता है, किस तरह से हम कंपाउंड का एनालिसिस करते हैं इस HPLC के इंस्ट्रूमेंट की मदद से, किस प्रिंसिपल पर आधारित होता है, क्या-क्या कंपोनेंट्स इसके होते हैं और कितने टाइप की होती है ये HPLC, उनकी बात आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करने वाले हैं। तो चलिए हम लेक्चर को शुरू करते हैं। तो इसका प्रिंसिपल की अगर हम बात करें कि ये किस प्रिंसिपल पर आधारित होती है, तो ये जो HPLC होती है ये जो कॉलम chromatography थी उसी का ये बहुत ही एडवांस और मॉडिफिकेशन फॉर्म है। अब हमें कॉलम chromatography को मॉडिफिकेशन करने की क्या जरूरत थी, या ये जो HPLC का नया इंस्ट्रूमेंट है जो कि बहुत एक्सपेंसिव भी है, बहुत महंगा भी है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी है, तो इसे इंट्रोड्यूस करने की क्या जरूरत थी। तो जो कॉलम chromatography थी वहां पर जो हम कंपाउंड का सेपरेशन या एनालिसिस करते थे उसमें एक तो टाइम बहुत ज्यादा लगता था, बहुत धीमी प्रोसेस थी वो, उसमें ऑटोमेटिक ऑटोमेशंस की वजह से या वो हमारे जो नेचुरल लॉ थे उन पर डिपेंडेंस थी, उसमें बाहर से कोई भी इंस्ट्रूमेंट हम यूज नहीं करते थे और उसमें जो हमें सॉल्वेंट लेना पड़ रहा था वो सॉल्वेंट काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यूज़ करना पड़ रहा था, जिससे हमारा सॉल्वेंट का काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा था। इसलिए हमें हमारी जो कॉलम chromatography थी उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस करके, कुछ चेंजेस करके एक एडवांस टेक्निक इंट्रोड्यूस की गई जिसका नाम क्या है, HPLC नाम है या High Performance Liquid Chromatography है। तो ये जिस प्रिंसिपल पर आधारित होती है वो होता है जनरली ये एड्सॉर्प्शन प्रिंसिपल पर आधारित होती है। अब ये जो इंस्ट्रूमेंट है जिसका आपको लंबा चौड़ा ब्लॉक डायग्राम दिख रहा है, ये मशीन किस तरह से दिखती है तो उसका मैं आप एक फोटो आपको लगा दूंगा, वो कुछ इस तरह से दिखती है, आपको ये फोटो डिस्प्ले हो रहा होगा। अब इस मशीन में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। तो इसमें जो सबसे फर्स्ट नंबर पर जो कंपोनेंट होता है या जो सबसे पहले नंबर पर इसमें आता है वो होता है इसमें सॉल्वेंट चेंबर, या इसे हम सॉल्वेंट बोतल भी बोल देते हैं। क्यों सॉल्वेंट बोतल का यूज क्या होता है, तो ये जो सॉल्वेंट बोतल होती है, ये सॉल्वेंट जो हम यूज करते हैं ये एज अ मोबाइल फेस यूज़ करते हैं। ये जो सॉल्वेंट होता है ये सॉल्वेंट पोलर भी हो सकता है, नॉन पोलर भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपकी HPLC का क्या टाइप है, आपको किस कंपाउंड का एनालिसिस करना है। तो ये जो हमारी सॉल्वेंट बॉटल होती है ये जनरली हमारी जो मोबाइल फेस होती है उसे रखने के काम आती है। इस सॉल्वेंट बोतल के बाद में एक पंप होता है। इस पंप का क्या काम होता है, तो ये जो पंप रहता है ये पंप इस सॉल्वेंट बोतल से सॉल्वेंट को खींचता है, सक्शन क्रिएट करके इस बोतल से ये सॉल्वेंट इस पंप तक आता है और पंप पर आने के बाद में ये पंप इस सॉल्वेंट को इंजेक्टर को देता है या इंजेक्टर में भेजता है। तो ये जो पंप होता है ये पंप हमारे इंस्ट्रूमेंट का सेकंड पार्ट होता है। फर्स्ट पार्ट हो जाती है सॉल्वेंट बोतल और सेकंड पार्ट हो जाता है पंप। पंप से जो हमारा सॉल्वेंट या मोबाइल फेस होती है वो सीधे कहाँ जाती है, इंजेक्टर में जाती है, यानी इंजेक्टर हमारे इस इंस्ट्रूमेंट का थर्ड पार्ट होता है। तो इंजेक्टर में जाने के बाद में इंजेक्टर में और हम क्या करते हैं, इंजेक्टर में हम यहाँ से इंजेक्टर के ऊपर से सिरिंज की मदद से हम सैंपल इंजेक्ट करते हैं। अब सैंपल इंजेक्टर में आ गया और हमारी जो मोबाइल फेस थी या हमारा सॉल्वेंट था वो भी इंजेक्टर में आ गया और यहाँ पर ये दोनों मिक्स हो जाते हैं, यानी एक दूसरे से मिल जाते हैं। इसके बाद में इस इंजेक्टर से जो हमारा मोबाइल फेस में मिला हुआ सैंपल था वो जाता है कॉलम के अंदर, यानी कि इस इंस्ट्रूमेंट का जो चौथा पार्ट होता है वो होता है कॉलम। कॉलम जो होता है हमारा, कॉलम हमारा एज अ स्टेशनरी फेस होता है, स्टेशनरी फेस होता है। स्टेशनरी फेस ये कॉलम जो होता है ये किस चीज़ का बना होता है, क्या लेंथ होती है, उसकी भी हम बात यहाँ पर करेंगे। तो हमारा जो कॉलम होता है वो एज अ स्टेशनरी फेस होता है। इसके अंदर कुछ मटेरियल हम फिल करते हैं, कौन-कौन से मटेरियल फिल करते हैं वो भी डिपेंड करता है हमारी HPLC के टाइप के ऊपर और हमारा जो सैंपल है उसके एनालिसिस के ऊपर। तो इस कॉलम के अंदर या इस स्टेशनरी फेस के अंदर हमारा जो मोबाइल फेस रहती है वो हमारे सैंपल को क्या करवाती है, रन करवाती है, माइग्रेट करवाती है। इस कॉलम के अंदर हाई प्रेशर रहता है। हाई प्रेशर कहाँ से क्रिएट हो रहा है, तो ये जो पंप है सक्शन पंप, ये हाई प्रेशर क्रिएट कर रहा है। और कितना हाई प्रेशर क्रिएट कर रहा है, लगभग 400 से 500 बार का प्रेशर रहता है इस कॉलम के अंदर। और इस कॉलम के अंदर जो हमारा सैंपल था वो सैंपल क्या करेगा, माइग्रेट करेगा इस स्टेशनरी फेस के मॉलिक्यूल्स के बीच में या स्टेशनरी फेस के जो पोर्स थे, जो छिद्र थे उनके बीच में, और अपनी एफिनिटी के अकॉर्डिंग, अपनी एफिनिटी के अकॉर्डिंग, क्योंकि जिस सैंपल की एफिनिटी ज़्यादा रहेगी स्टेशनरी फेस के साथ में वो उतना धीरे माइग्रेट करेगा, उतना धीरे उसका मूवमेंट होगा और उसका इल्यूजन टाइम या बाहर निकलने का या रिटेंशन टाइम उतना ज़्यादा रहेगा। यानी कि जिसकी एफिनिटी जितनी ज़्यादा रहेगी वो सैंपल मॉलिक्यूल्स इस स्टेशनरी फेस में या इस स्टेशनरी कॉलम में उतना ज़्यादा टाइम स्पेंड करेगा और वो डिटेक्टर पर उतना लेट पहुंचेगा। तो सबसे पहले डिटेक्टर पर कौन पहुंचेगा? जिसका रिटेंशन टाइम सबसे कम होगा। और डिटेक्टर पर पहुंचने के बाद में उस मॉलिक्यूल्स का या उस सैंपल पार्टिकल्स का हमें इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल मिलेगा। और इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को ये डिटेक्टर किसे देगा? ये देगा जो हमने सिस्टम कनेक्ट करके रखा है, सिस्टम कनेक्ट करके रखा है, उसको ये सिग्नल पास करेगा। अब ये जो सिस्टम होता है, इस सिस्टम के अंदर ऑलरेडी एक HPLC का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल रहता है, जिसके पास में हजारों लाखों सैंपल्स के डाटा ऑलरेडी रहते हैं, एज ए रेफरेंस डाटा रहते हैं। और ये जो सिस्टम रहेगा ये डिटेक्टर से आए हुए डाटा को अपने रेफरेंस डाटा के साथ में क्या करता है, मैच करता है। और ये देखता है कि कौन सा कंपाउंड हमें डिटेक्ट हुआ, उस रेफरेंस डाटा के साथ में ये डिटेक्टर से मिला हुआ डाटा जो मैच कर जाता है उससे हम बता देते हैं कि ये जो सैंपल था इसमें हमें ये कंपाउंड इतने कंसंट्रेशन के साथ मिला, इस कंपाउंड का ग्रुप ये है, इस कंपाउंड का केमिकल नेचर ये होता है, इस तरह से होता है। इसके अंदर एक दो चीजें और होती है, एक इसमें होता है डिगेजर। डिगेजर क्या काम होता है डिगेजर का और कहां पर ये रहता है डिगेजर? तो डिगेजर का जो काम होता है ये काम होता है कि अगर किसी सैंपल, अगर आपके सैंपल और मोबाइल फेस में अगर कोई गैस का बबल बन गया है, कोई गैस बबल बन गया, बबल कहाँ से बनेगा? गैस का बबल बनने के दो कारण हो सकते हैं। या तो आपने जब पंप स्टार्ट किया और जब आपके पंप ने जब इस सोलवेंट को सक्शन किया तो हो सकता है कि उस सक्शन के साथ में कुछ गैस के पार्टिकल्स आ गए हों और वो पार्टिकल इंजेक्टर तक आ गए और आपके सैंपल के साथ मिक्स हो गए हो। या और गैस के बबल कहाँ से बन सकते हैं कि जब आपने सैंपल इंजेक्ट किया तब हो सकता है कि आपकी एरर, कुछ एरर्स की वजह से आपके सैंपल के साथ में कुछ एयर बबल्स पहुंच गए। तो ये जो डिगेजर होता है, ये डिगेजर का काम होता है जो बाहर के एयर बबल्स रहते हैं उन्हें रिमूव करना। अगर उन्हें रिमूव नहीं किया गया तो क्या होगा कि आपके जो गैस बबल्स थे, मान लो ऑक्सीजन के गैस बबल थे, वो ऑक्सीजन के गैस बबल यहाँ से आपके इस इंजेक्टर से होते हुए कॉलम तक पहुँच जाएंगे और कॉलम तक से डिटेक्टर पर पहुंच जाएंगे और फिर उन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स का या ऑक्सीजन की गैस का आपको एक सिग्नल और मिलेगा, जिसकी वजह से आपका जो रिजल्ट आएगा उसमें एक्यूरेसी नहीं आएगी। तो डिगेजर का काम क्या होता है? डिगेजर का काम होता है कि अगर कोई गैस बबल आ गया हो तो उसे रिमूव करना। जनरली डिगेजर लगा होता है कॉलम से पहले, ठीक है। एक चीज और यहाँ पर होती है, उसका नाम होता है टेम्परेचर, या उसे हम बोलते हैं column heater. Column heater, column heater का क्या काम होता है? तो जनरली ये जो हीट कॉलम होता है हमारा, इसका टेम्परेचर मेंटेन करना जरूरी होता है अच्छे रिजल्ट के लिए या एक्यूरेसी से एनालिसिस करने के लिए। तो ये जो हमारा कॉलम होता है ये एक चेम्बर के अंदर या एक बॉक्स के अंदर होता है और इस बॉक्स को ही हम क्या बोलते हैं, चेम्बर हीटर बोलते हैं। और इसका काम क्या होता है, इस कॉलम का टेम्परेचर को मेंटेन करना। जनरली हम जो सेपरेशन करते हैं वो हम करते हैं 40 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो ये जो टेम्परेचर है 40 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड का, ये मेंटेन करके कौन रखता है, ये कॉलम हीटर मेंटेन करके रखता है। अब बात करते हैं कि ये जो कॉलम रहता है ये किस मटेरियल का बना रहता है, कितनी लेंथ होती है और कितने डायमीटर का हम यूज़ करते हैं। तो जो हम ये कॉलम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं वो हम करते हैं स्टेनलेस स्टील का बना हुआ, स्टेनलेस स्टील का बना हुआ कॉलम यूज़ हम यहाँ पर करते हैं। हम ग्लास का कॉलम यहाँ पर यूज़ नहीं करते क्योंकि हाई प्रेशर पर हम यहाँ पर, अ, सेपरेशन करवाते हैं, एनालिसिस करवाते हैं, तो उसमें ग्लास का कॉलम लेना उतना सोफिस्टिकेटेड नहीं होता, इसलिए हम जो ये कॉलम लेते हैं ये किसका लेते हैं, स्टेनलेस स्टील का लेते हैं। इसके बाद में इसकी लेंथ की बात करें तो जो हम कॉलम यूज़ करते हैं HPLC में वो हम यूज़ करते हैं 30 एम एम से 25 सेंटीमीटर का कॉलम, यानी कि 30 एम एम बहुत छोटा होता है, बहुत छोटे कॉलम से लगा के हम लगभग एक फीट यानी 25 सेंटीमीटर या 30 सेंटीमीटर से अगर हम बोलते हैं तो लगभग एक फीट तक का कॉलम यूज करते हैं। और ये जो कॉलम होता है इसका इनर डायमीटर की बात करें कि कितने इनर डायमीटर का कॉलम रहता है, तो ये रहता है four to four point five M M inner diameter का, बहुत कम डायमीटर इसका रहता है। बहुत कम डायमीटर इसका रखने का रीज़न ये भी है कि इसमें एक तो हम प्रेशर से, प्रेशर के साथ में सेपरेशन या एनालिसिस कर रहे हैं तो कम डायमीटर की वजह से प्रेशर मेंटेन रहता है या प्रेशर बहुत ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत नहीं लगती। दूसरी चीज़ ये है कि इसका इनर डायमीटर कम रखने का रीज़न ये है कि ये जो सॉल्वेंट हम यूज़ कर रहे हैं, ये सॉल्वेंट अगर इनर डायमीटर कम रहेगा तो सॉल्वेंट बहुत कम मात्रा में यूज़ होगा, जो कि हमारे कॉलम chromatography थी वहाँ हमारा सॉल्वेंट बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा था, तो HPLC में सॉल्वेंट बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं होता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो ध्यान में रखने लायक थी। इसके बाद में ये हम बात करें HPLC के टाइप्स की कि HPLC कितने टाइप्स की होती है। तो ये जो हम मोबाइल फेस और स्टेशनरी फेस ले रहे हैं उनके आधार पर ये जो HPLC होती है इसे हमने चार भागों में क्लासीफाई किया है। कौन-कौन से चार भाग होते हैं? तो एक जो सबसे फर्स्ट नंबर पर भाग होता है वो होता है इसका normal phase HPLC। Normal phase HPLC जो होती है इसमें जो हम मोबाइल फेस यूज करते हैं, नॉर्मल फेस HPLC में जो मोबाइल फेस यूज करते हैं यानी कि हम जो सॉल्वेंट यूज करते हैं वो सॉल्वेंट होता है non polar, non polar solvent use करते हैं नॉर्मल फेस HPLC में। और जो स्टेशनरी फेस हम यूज करने वाले हैं, जो हम स्टेशनरी फेस यूज करने वाले हैं इस कॉलम के अंदर, वो हम यूज करते हैं पोलर नेचर की, पोलर नेचर की किसमें, नॉर्मल फेस HPLC में। और जो हमारा एनालाइट या जो हमारा सैंपल रहेगा वो भी कैसा रहेगा, सैंपल जो हमारा रहेगा, सैंपल भी हमारा रहेगा पोलर नेचर का, पोलर नेचर का। तो जब पोलर नेचर का सैंपल यहाँ से इस हमारे सॉल्वेंट, सॉल्वेंट कैसा है हमारा, नॉन पोलर नेचर का, नॉन पोलर नेचर का सॉल्वेंट इंजेक्टर तक आएगा और हमारा सैंपल पोलर नेचर का इंजेक्टर तक आएगा और दोनों मिक्स होकर जब इस स्टेशनरी फेस या इस कॉलम में आएंगे तो ये जो हमारा सैंपल था जो कि पोलर नेचर का था, जिसके पार्टिकल्स कैसे थे, पोलर थे, यानी कि पार्शियली पॉजिटिव और पार्शियली नेगेटिव इन पर चार्ज था, तो इनका इंटरेक्शन किससे होगा, इनका इंटरेक्शन होगा पोलर स्टेशनरी फेस के साथ। और पोलर स्टेशनरी फेस के साथ में ये क्या करेंगे, बाइंडिंग करेंगे, एक तरह का इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा उनके बीच में। और जितना ज़्यादा, जितना ज़्यादा हमारा सैंपल, क्योंकि अब हमने तो ये सैंपल का मिक्सचर लिया है, अब इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पोलर नेचर के सैंपल होंगे। कुछ मान लो कि हमने ये सैंपल लिया, ये सैंपल लिया, इसमें चार तरह के पार्टिकल है, चार तरह के पार्टिकल है, तो चारों तरह के पार्टिकल्स की पोलैरिटी अलग-अलग होगी। तो जिसकी पोलैरिटी सबसे ज़्यादा होगी वो इस स्टेशनरी फेस के साथ में सबसे ज़्यादा बाइंडिंग करेगा, जिसकी कम होगी वो सबसे कम करेगा। तो फिर ये जो इल्यूट होंगे, जो बाहर निकलेंगे, तो सबसे पहले बाहर कौन निकलेगा, जो सबसे वीक पोलर होगा, क्योंकि उसका इंटरेक्शन सबसे कम हुआ होगा। तो यहाँ पर जो इंटरेक्शन होता है वो किसके आधार पर होता है, वो होता है पोलैरिटी के आधार पर। यानी कि यहाँ पे जो सेपरेशन हो रहा है वो, अ, हमारा जो सैंपल है या जो हमारा मिक्सचर है उसकी पोलैरिटी के आधार पर हो रहा है। और इसमें जो हमारा मोबाइल फेस थी वो कैसी थी, नॉन पोलर थी, स्टेशनरी फेस पोलर, और हमारा जो सैंपल या हमारा जो एनालाइट था वो भी पोलर होता है। किसमें, नॉर्मल फेस HPLC में। इसके बाद आती है reverse phase HPLC। Reverse phase HPLC जो होती है उसमें जो मोबाइल फेस हम लेते हैं वो मोबाइल फेस हम लेते हैं पोलर नेचर की, यानी कि हम यहाँ पर जो हमारी थी नॉर्मल फेस उसमें नॉन पोलर ले रहे थे, लेकिन जो रिवर्स फेस है उसमें हम पोलर या एक्वस लेंगे, एक्वस लेंगे। और हमारी स्टेशनरी फेस अब हम कैसी लेंगे, स्टेशनरी फेस लेंगे हम नॉन पोलर, नॉन पोलर। और जो सैंपल रहेगा वो कैसा रहेगा, सैंपल भी रहेगा नॉन पोलर। यानी कि ये जो, अ, हमारी रिवर्स फेस, अ, HPLC होती है वो नॉर्मल फेस HPLC के जस्ट अपोजिट होती है। अब यहाँ पे इंटरेक्शन किस तरह से होगा तो वो देखिए आप, आपका जो सॉल्वेंट है वो अब पोलर नेचर का, पोलर नेचर का सॉल्वेंट इंजेक्टर तक आया और आपका सैंपल नॉन पोलर है वो भी इंजेक्टर तक आया, आपकी स्टेशनरी फेस भी नॉन पोलर है। तो यहाँ से जब हमारी स्टेशनरी फेस, स्टेशनरी फेस में जब ये इंटर करेगा मोबाइल फेस और सैंपल, तो क्या होगा कि क्या होगा कि हमारी जो मोबाइल फेस थी, मोबाइल फेस पोलर थी और हमारा जो सैंपल था वो नॉन पोलर था, कोई इंटरेक्शन नहीं होगा, कोई इंटरेक्शन नहीं होगा। और यहाँ पर जो इंटरेक्शन होगा अब स्टेशनरी फेस का और हमारे जो सैंपल मॉलिक्यूल्स हैं दोनों नॉन पोलर नॉन पोलर का इंटरेक्शन होगा।
वो होगा सरफेस एरिया पर, वो होगा सरफेस एरिया के थ्रू। कोई इलेक्ट्रॉनिक इंटरेक्शन नहीं होगा, कोई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नहीं लगेगा। अब जो इंटरेक्शन होगा वो सिर्फ और सिर्फ सरफेस एरिया पर आधारित होगा और जिस पार्टिकल्स का सबसे ज़्यादा यहाँ पर सरफेस एरिया कवर होगा या सरफेस एरिया सबसे ज़्यादा इंटरेक्शन करेगा स्टेशनरी फेज के साथ में, वो सबसे बाद में इल्यूट आउट होगा। और जो सैंपल पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स सबसे कम इंटरेक्शन करेगा इस स्टेशनरी फेज के साथ, वो सबसे पहले इल्यूट आउट हो जाएगा और डिटेक्टर पर डिटेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में एक और टाइप आता है यहाँ पर ion exchange. Ion exchange type की जो HPLC होती है ये जनरली केटायन और एनायन यानी कि जो आयोनिक नेचर के सैंपल्स रहते हैं उनके लिए हम यूज़ करते हैं। और इसके अंदर जो हम स्टेशनरी फेस लेते हैं वो स्टेशनरी फेस भी चार्ज पार्टिकल्स रहते हैं, उस स्टेशनरी फेस के जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं वो भी चार्ज पार्टिकल रहते हैं। यानी कि ये जो अब इंटरेक्शन होगा उसमें सैंपल आपका जो रहेगा वो भी चार्ज पार्टिकल और आपकी स्टेशनरी फेस वो भी चार्ज पार्टिकल। तो इसमें जो होगा इंटरेक्शन वो आयंस आयंस के बीच में होगा, यानी कि अपोजिट आयंस के बीच में इंटरेक्शन हो जाएगा और सेम आयंस जो रहेंगे वो रिपल करते हुए पहले इल्यूट हो जाएंगे। तो इनका जो इल्यूट आउट होगा या इनका जो सेपरेशन होगा वो किस पर होगा, वो होगा आयन पर डिपेंड होगा। इसके बाद में आती है साइज एक्सक्लूजन। साइज एक्सक्लूजन में क्या होता है कि ये जो हमारी जो स्टेशनरी फेस होती है, यहाँ पर आप देखिए इसे स्टेशनरी फेस होती है, इस स्टेशनरी फेस में जो मॉलिक्यूल्स हैं उनमें कुछ इस तरह के साइज रहेंगे या कुछ इस तरह से उनके जो पोरस साइज रहेंगे वो रहेंगे। इसके बाद में जो इसमें हमारा जो पार्टिकल्स आएंगे, जो सोलवेंट सैंपल आएगा सोलवेंट के साथ में, वो सैंपल जिसका साइज बड़ा रहेगा, जिस सैंपल का साइज बड़ा रहेगा वो इनकी जो गैप है इन गैप के अंदर फिट नहीं हो पाएगा या इनके जो पोरस साइज है उसमें उनका डिफ्यूजन नहीं हो पाएगा। और जिस सैंपल का साइज सबसे बड़ा रहेगा वो सबसे पहले इल्यूट आउट हो जाएगा, उसका रिटेंशन टाइम उतना कम रहेगा। किसमें, साइज एक्सक्लूजन के अंदर। ध्यान रखिएगा इस बात को, यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि साइज एक्सक्लूजन में बड़ा पार्टिकल्स था तो वो तो बाद में निकलना था, वो फंस जाना था, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ क्या होता है, जो जिस पार्टिकल का साइज बड़ा रहता है वो पहले इल्यूट आउट हो जाता है। क्यों पहले इल्यूट आउट हो जाता है? क्योंकि ये जो स्टेशनरी फेज थी इसकी जो गैप थी उन गैप के अंदर इसका डिफ्यूजन नहीं हो पाता, पार्टिकल साइज की वजह से, साइज बड़ी होने की वजह से डिफ्यूजन नहीं हो पाता, तो ये पहले इल्यूट हो जाता है, बाहर जल्दी निकल जाता है और डिटेक्टर पर सबसे पहले डिटेक्ट हो जाता है जो बड़ा पार्टिकल रहता है सैंपल का। वो जो जो बारीक पार्टिकल रहते हैं जिनकी साइज बहुत छोटी रहती है वो ये जो पोरस साइज रहती है स्टेशनरी फेज की इनमें डिफ्यूज हो जाते हैं और उनका रिटेंशन टाइम बढ़ जाता है, वो बाद में इल्यूट आउट होते हैं और डिटेक्टर पर डिटेक्ट होते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चार तरह की HPLC होती है। किन पर आधारित होती है ये? हमारी जो मोबाइल फेस है और हम जो स्टेशनरी फेस ले रहे हैं उन पर आधारित। इसके बाद में आता है कि इसके क्या एप्लीकेशंस होते हैं। ये जो हमने HPLC पढ़ी है इसके क्या फ़ायदे होते हैं, क्यों हमने इतना लंबा चौड़ा या इतने कॉम्प्लिकेटेड इंस्ट्रूमेंट पढ़ा। तो ये जो HPLC होती है इसका एक बहुत ब्रॉड एप्लीकेशंस होते हैं, क्योंकि इसका उपयोग हम हर इंडस्ट्री में करते हैं। ये हमें हर इंडस्ट्री में हेल्पफुल रहती है, चाहे वो बायोकेमिकल इंडस्ट्री हो, ड्रग्स इंडस्ट्री हो, हर इंडस्ट्री में लगभग लगभग इसका यूज़ होता है। तो इसके नंबर ऑफ एप्लीकेशंस होते हैं। ये फूड एनालिसिस में काम आती है, वाटर पॉल्यूटेंट में काम आती है और अदर एयर पॉल्यूटेंट में, एयर पॉल्यूटेंट के एनालिसिस में काम आती है। डिफरेंट डिफरेंट सॉल्वेंट से या डिफरेंट डिफरेंट मिक्सचर से कुछ हार्मफुल कंपाउंड्स का एनालिसिस करने में काम आती है। तो इसके नंबर्स ऑफ एप्लीकेशंस होते हैं। अगर इसके एडवांटेज की हम बात करें कि इसके क्या एडवांटेज होते हैं, तो एक तो ये बहुत एक्यूरेसी के साथ में काम करती है। उसके बाद में इसमें टाइम बहुत टाइम सेविंग काम होता है, क्योंकि ये इसमें कुछ ही मिनट में एनालिसिस मिल जाता है, कुछ ही मिनट में इसके रिजल्ट मिल जाते हैं। कुछ इसके लिमिटेशंस भी होते हैं। क्या लिमिटेशंस होते हैं? तो लिमिटेशन, सबसे बड़ा लिमिटेशंस तो यही है कि ये काफ़ी एक्सपेंसिव है, बहुत महंगा इंस्ट्रूमेंट आता है, इसका लगभग 20-25 लाख का इंस्ट्रूमेंट आता है HPLC का कंप्लीट। उसके बाद में इसके और क्या लिमिटेशंस हो सकते हैं, एक लिमिटेशन ये भी हो सकता है कि काफ़ी कॉम्प्लेक्स मशीन होती है, बहुत प्रीसी, बहुत ध्यान रखकर इस पर वर्क करना होता है, बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, तो ये इसके कुछ लिमिटेशंस होते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट वीडियो लेक्चर था HPLC के ऊपर। मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो लेक्चर से समझ में आया होगा कि HPLC क्या होती है, HPLC को इंट्रोड्यूस करने का क्या रीज़न था, कितने टाइप की HPLC होती है और ये जो इंस्ट्रूमेंट्स होता है इस इंस्ट्रूमेंट्स के कौन-कौन से कंपोनेंट, कौन-कौन से पार्ट होते हैं और उन कंपोनेंट्स का क्या-क्या यूजेस होता है। तो अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो इस वीडियो लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।